Hello friend, welcome to the channel Solution. आज हम बात करने वाले हैं हमारे toxicology में सबसे आखिरी का poison as per your syllabus, और वो है आर्सेनिक। हम बात करेंगे arsenic poisoning की, और इसके अंदर हम बात करेंगे बेसिक सोर्स की, कहां कहां से हमको arsenic poisoning अब आपकी बॉडी में आ सकती है, इंटेंशनली, एक्सीडेंटली, उसके आ जाने पे कौन कौन से सिम्टम हमको देखने को मिलेंगे, और अगर सिम्टम दिखते हैं, कंफर्म होता है कि ये आर्सेनिक की पॉइजनिंग है, तो हमको ऐसे कौन कौन से मेजरमेंट और ट्रीटमेंट के प्रोसेस को फॉलो करना पड़ेगा जहां पे हम उस पॉइजन को न्यूट्रल कर सकें, नलीफाई कर सकें, बॉडी से बाहर एलिमिनेट कर सकें। इसके लिए कुछ बेसिक बेसिक पॉइंट को हम शुरू करते हैं देखना। सबसे पहले हम देखेंगे सोर्स के बारे में, कहां कहां से आर्सेनिक मिलता है। तो depending upon the forms, physical form, chemical form of arsenic, इनके सोर्स अलग अलग हो सकते हैं। पहला है इनऑर्गेनिक आर्सेनिक। ये इनऑर्गेनिक आर्सेनिक का जो सोर्स है वो है इंसेक्टिसाइड। इंसेक्टिसाइड मतलब होते हैं ऐसे एजेंट जो कि इंसेक्ट को खत्म करने का काम करते हैं आपके प्लांट में से, आपके खेतों में उगल रहे फसलों से इनको इंसेक्ट से बचाने का काम करते हैं। दूसरा है रोडेंटिसाइड। रोडेंट जो होते हैं जो बील में खोद देते हैं, इनके कारण से फसल बर्बाद हो जाती है, तो इनको किल करने के लिए जिन केमिकल का यूज करते हैं उनको हम बोलते हैं रोडेंटिसाइड। उसके बाद है आपका फंगिसाइड। अक्सर आपने देखा होगा प्लांट में कुछ अलग तरह के पत्तियों में, उनके स्टेम्स में फंगस ग्रोथ होते हैं। ये फंगस उस प्लांट की ग्रोथ को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय करते हैं और उस प्लांट को भी पूरी तरह से खत्म कर देते हैं। तो इन्हीं को खत्म करने के लिए जो एजेंट हम यूज करते हैं, जिन केमिकल को यूज करते हैं, उनको हम बोलते हैं फंगिसाइड। यहां पे तीन वर्ड है हर जगह आपका, इंसेक्टिसाइड, रोडेंटिसाइड, फंगिसाइड। यहां पे जो साइड है ये सीडल का मतलब होता है उसको किल कर देना। इसके पहले जो वर्ड लगा होगा उसके रिस्पेक्ट में उसको किल करेंगे। यहां पे है हर्बिसाइड, यानी कि यहां पे ऐसे एजेंट होंगे जो अनवांटेड, जिसको हम लोग हिंदी में खरपतवार कहते हैं, उन घास फूस को खत्म करने का काम करते हैं। इसके बाद है वुड प्रिजर्वेटिव। आपने देखा होगा जब कभी भी फर्नीचर वगैरह बनवाते हैं, कई सोफा बनवाते हैं लकड़ियों के, तो इनको प्रिजर्व करने के लिए एक स्पेसिफिक तरीके के केमिकल को हम पेंट करते हैं। ये जो प्रिजर्वेटिव है वो भी कहीं ना कहीं आपके arsenic poisoning का सोर्स हो सकते हैं। उसके बाद देखिए compound which are used in the manufacturing of different types of glasses. जो ग्लास बनाने की इंडस्ट्री है, ग्लास के साथ साथ कुछ केस में और भी ऐसे ऑर्नामेंटल चीजें होती हैं, सजावटी चीजें होती हैं, इनको बनाने वाली जो इंडस्ट्री होती है वहां पे इन आर्सेनिक को यूज करते हैं सोर्स के रूप में, तो वहां से arsenic poisoning आ सकता है। उनको डायरेक्टली आएगा जो इनके डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में है, और उनको इनडायरेक्टली जो बनने के बाद इनको किसी किसी तरीके से कंज्यूम करते हैं, या इनके स्प्रे पेंटिंग के समय कहीं ना कहीं ये फ्यूम के फॉर्म में हमारी बॉडी में एंटर करते हैं। सो वे कोई भी हो, डायरेक्टली हो या इनडायरेक्टली हो, डजंट मैटर, अल्टीमेटली ये सोर्स तो वहीं से है। तो इसके बाद हम बात करते हैं कुछ इनके इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल के बारे में। ये एग्जाम्पल है आर्सेनिक ट्राइऑक्साइड, दूसरा है आर्सेनिक पेंटॉक्साइड और सोडियम आर्सेनेट। ये एग्जांपल याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। Coming to the next form of arsenic, that is organic arsenic. इस ऑर्गेनिक आर्सेनिक का सोर्स क्या है? These are present in environment. ये हमारे आसपास के वातावरण में ऑलरेडी किसी न किसी फॉर्म में प्रेजेंट होते ही हैं। खास करके आर्सेनिक गैस की अगर बात करें तो वो बहुत ज्यादा पाया जाता है। क्यों? क्योंकि ये arsenic gas is used in metallurgy. जो मेटल की चीजें बनती हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट तरह के कॉन्स्टिट्यूएंट हम लोग यूज करते हैं बिल्डिंग ब्लॉकिंग के लिए, उन सब में आर्सेनिक कहीं ना कहीं पाया जाएगा। गैल्वेनाइजिंग, जहां पे आपने पढ़ा होगा वात्या भट्टी वाला आपके 8वीं 9वीं में, जहां पे लोहे को दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है, गैल्वेनाइजेशन किया जाता है उनको स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, वहां भी ये आर्सेनिक आता है। तो जो इनको परफॉर्म कर रहा होगा उनको arsenic poisoning के होने की संभावना बनती है। इसके बाद लेड पेंटिंग, जो आपने पिछले टॉपिक में लेड पॉइजनिंग के बारे में देखा था, तो जहां भी लेड की पेंटिंग होगी वहां भी आर्सेनिक के चांसेस होते हैं पाए जाने के। And in manufacturing of silicon microchips, microchips बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, जहां पे ये आपके किसी न किसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में यूज होते हैं, चाहे मोबाइल में हो, चाहे कंप्यूटर में हो या किसी और में हो। तो इन माइक्रोचिप्स को बनाने वाले जहां पे काम कर रहे हैं वहां भी इसके सिलिकॉन माइक्रोचिप्स के बनने के समय में आर्सेनिक का यूज होता है, वहां से arsenic poisoning आ सकती है। आगे बात करते हैं फार्माकोकाइनेटिक, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसको थोड़ा आगे भी देखेंगे अगले व्हाइट बोर्ड सेक्शन में। तो फार्माकोकाइनेटिक ऑफ आर्सेनिक का मतलब क्या होता है? जब ये आर्सेनिक हमारी बॉडी में आएगा तो इनके नेचर के अकॉर्डिंगली हमारी बॉडी इनके साथ कैसे कैसे रिस्पॉन्स करती है। Because pharmacokinetic means what does body do to the drug और what does body do to the agent which is getting inside our body. सबसे पहला पॉइंट है एब्जॉर्प्शन, क्योंकि इसके अंदर हम लोग पढ़ते क्या है, ADME। Absorption of arsenic is depend upon the physical state, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कि किस तरह का फिजिकल स्टेट है, किस तरह का केमिकल स्टेट है। So physical state of compound that is arsenate salt है कि वो किस फॉर्म में है, सॉल्ट है या कुछ और है। अगर ये सॉल्ट है तो it is more water soluble. ये आप जानते हैं कॉन्सेप्ट से, किसी भी ड्रग में भी आपने देखा होगा सॉल्ट फॉर्म ज्यादा वाटर सोल्यूबल होता है, और जब ज्यादा वाटर सोल्यूबल होगा तो इनका जो एब्जॉर्प्शन होगा आपकी बॉडी में वो भी as compare to non salt form में ज्यादा अच्छे से होगा। और यहाँ पे एब्जॉर्प्शन से हमको फायदा होने वाला नहीं है, नुकसान ज्यादा होने वाला है, क्योंकि ये कोई ड्रग कोई मेडिसिन तो नहीं है, it is a poison. और जब पॉइजन का एब्जॉर्प्शन ज्यादा होगा डेफिनेटली इनका जो अनवांटेड टॉक्सिकोलॉजिकल इफेक्ट है वो बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स पे, टिश्यूज पे अनवांटेड तरीके से देखने को मिलेगा। Coming to the next pharmacokinetic profile, that is arsenic is mainly stored in. अब ये अगर आर्सेनिक आपकी बॉडी में आता है, एब्जॉर्ब होता है, डिस्ट्रीब्यूट होता है, तो ये आगे जाकर के कहां स्टोर होगा, कहां एक्यूमुलेट होगा? Mainly they can be accumulated in heart, liver, lungs, kidney. It is also stored in hair and nails. ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई बार पॉइजनिंग के केस में इनको चेक किया जाता है। साथ ही साथ आपके बोन और टीथ, इन दोनों जगह भी ये आर्सेनिक जाके डिपॉजिट हो सकता है। अगर मैं बात करूं हेयर की, तो कब, कितने देर में और कब तक ये डिपॉजिट रहता है? देखिए हेयर में ये डिपोजिशन स्टार्ट होता है विद इन 2 वीक्स। 2 वीक तक अगर इस तरह की पॉइजनिंग आती रही इंटेंशनली अनइंटेंशनली, तो ये आपके हेयर फॉलिकल में जमा हो सकती है और ये आगे जाकर तक 1 साल तक, कुछ सालों तक ये जाकर के आगे भी रह सकती है हेयर के फॉलिकल्स में। अगला देखिए कॉज फीटल डैमेज, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, that means it is a teratogenic, cause fetal damage and because they cross the placental barrier, blood placental barrier, placenta को कॉज कर सकता है। इसीलिए प्रेगनेंसी के समय अगर एक्सीडेंटली इनका कंजप्शन होता है तो they may easily move toward the fetal which is going to grow inside the womb of mother, तो वहां भी अनवांटेड इफेक्ट हमको देखने को मिल सकते हैं। अगला पॉइंट कहता है the metabolism, ADME के मेटाबॉलिज्म की पॉइंट है, the metabolism of arsenic is done by oxidative methylation. जब ऑक्सीडेटिव मेथाइलेशन होगा तो इनका आपने पढ़ा होगा phase 1, phase 2, different types of methylation, oxidation, reduction, तो यहां पे इनका मेटाबॉलिज्म होगा। कुछ और पॉइंट है हमारे फार्माकोकाइनेटिक का, उसको भी हम देखते हैं। चलिए सेकेंड व्हाइट बोर्ड सेक्शन में फार्माकोकाइनेटिक प्रोफाइल का अगला पॉइंट देखते हैं, वो कहता है रूट ऑफ एलिमिनेशन। जब कोई भी ड्रग, कोई भी पॉइजन, कोई भी सब्सटेंस, किसी भी तरीके का एजेंट आपके बॉडी में एंटर करेगा किसी भी रूट से, तो वो अपना काम करने के बाद या कभी कभी बिना काम के वो तो बॉडी से बाहर निकलेगा ही ना, इसे कहते हैं रूट ऑफ एलिमिनेशन। अगर कोई व्यक्ति इस तरह का आर्सेनिक को लेता है या गलती से चला जाता है तो वो आर्सेनिक अपना पॉइजन इफेक्ट देने के बाद कभी न कभी तो बॉडी से बाहर निकलेगा। कहां से बॉडी से बाहर निकलेगा? तो मेनली ये देखा गया है कि मिल्क से, स्वेटिंग से, सीबम ग्लैंड से, इन सब से ये निकलते हैं। लेकिन मैक्सिमम पोर्शन में अगर बात करें हमारे लिए एक मेन सोर्स या मेन रूट ऑफ एलिमिनेशन का, तो वो होता है मेनली थ्रू यूरिन। अगला जो पॉइंट है वो कहता है एलिमिनेशन हाफ लाइफ। इसका क्वेश्चन बन सकता है, एलिमिनेशन हाफ लाइफ ये होता है 3 से 5 दिन आर्सेनिक का। ये वह समय है जिसपे वो ड्रग आपकी बॉडी से एटलीस्ट 50% बाहर निकल जाए, ये कहलाता है एलिमिनेशन हाफ लाइफ। अगर हम बात करते हैं toxic effect of arsenic on different organ, अलग अलग ऑर्गन पे इनका कौन कौन सा अलग अलग इफेक्ट देखने को मिलता है toxicity के हिसाब से, तो सबसे पहले हम बात करेंगे आपके मेन कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम से, हार्ट पे जुड़ी हुई सिस्टम से, वेसल से जुड़े हुए सिस्टम पे इसका क्या क्या दुष्प्रभाव देखने को मिलेगा। पहला है माइल्ड वैसोडाइलेशन, थोड़ा सा हल्का सा वैसो का dilation, that means dilation of blood vessels, ये हो सकता है और इसके कारण से फेशियल एडिमा की प्रॉब्लम हो सकती है, थोड़ा सा चेहरा आपका सूझा सूझा दिखाई देगा। दूसरा, कैपिलरी की परमिएबिलिटी भी इंक्रीज होगी, इंक्रीज परमिएबिलिटी ऑफ कैपिलरी, इसी कारण से तो एडिमा बनने के चांसेस बनते हैं। इसके बाद हाइपोटेंशन। हाइपोटेंशन क्यों? हाइपोटेंशन मतलब होता है ब्लड प्रेशर की थोड़ी सी नॉर्मल वैल्यू से कमी हो जाना।
जब हाइपरटेंशन के बारे में हमने पढ़ा था तो आपने देखा कि जब ब्लड वेसल कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाता था उसकी वजह से हाइपरटेंशन होता था, और यहां पे कॉन्स्ट्रिक्ट नहीं डायलेट हो रहा है, इसीलिए आपका हाइपर नहीं हाइपोटेंशन होगा। उसके बाद अगला है CHF, congestive heart failure की प्रॉब्लम होगी। इन सब के ऊपर डिटेल वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है। इसके बाद एरिथमिया, आपके हार्ट के रेट के रिदम में चेंज हो जाना, या तो बहुत फास्ट हो जाना या बहुत स्लो हो जाना, this is called bradycardia as well as tachycardia. दोनों को कंबाइंड रूप से हम बोलते हैं एरिथमिया, रिदम का चेंज होना। इसके बाद अगर हम बात करें गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट GIT पे इसका क्या असर होता है, तो देखिए एब्डोमिनल क्रैम्प, मोस्टली काफी सारे पॉइजन में अगर वो ओरल रूट से लिए गए हैं तो GIT पे क्रैम्प होना स्वाभाविक है। ये GI cramp cause करेंगे, डायरिया कॉज कर सकता है, इंक्रीज कर सकते हैं या आपके पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट को, और अगर पेरिस्टालिसिस या पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट इंक्रीज होगा तो वो आगे जाकर के वाटरी डायरिया कॉज कर सकता है। तो मैक्सिमम अमाउंट में वाटर आपके स्टूल के साथ बॉडी से बाहर एलिमिनेट हो जाएगा। हीमोरेजिक कंडीशन आ सकते हैं, गैस्ट्रोइंटेस्टाइटिस भी हो सकते हैं, ब्लड आ सकता है, आपके गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल पार्ट में स्वेलिंग इन्फ्लेमेशन आ सकते हैं, ब्लडी फीकल मटेरियल भी जा सकते हैं, यानी कि आपके स्टूल के साथ ब्लड भी पास हो सकता है। ये कुछ important symptom associated with the arsenic poisoning in respective the gastrointestinal tract. अगला बात करते हैं that is kidney. Kidney बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारी बॉडी में फिल्ट्रेशन करने का। यही किडनी मैक्सिमम से मैक्सिमम पॉइजन को फिल्टर करने की कोशिश करती है। पिछले सेक्शंस में भी आपने देखा किडनी एक इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करेगी। यहां भी देख रहे हैं कि एलिमिनेशन यूरिन के थ्रू हो रहा है, तो किडनी पे इनका क्या असर पड़ेगा। मैक्सिमम केस में ये जो आर्सेनिक है वो रीनल कैपिलरी और रीनल ट्यूब्यूल को अफेक्ट करते हैं और इसकी वजह से रीनल फेलियर की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। उसके ऊपर हैज लगा हुआ है, इसलिए जो पेशेंट ऑलरेडी रीनल केस में कॉम्प्रोमाइज्ड है, जिनको रीनल फेलियर की प्रॉब्लम है, उनको इस तरह की प्रॉब्लम काफी ज्यादा परेशान कर सकती है and that condition may be fatal for their life. तो आगे बात करें तो अगला है हमारा स्किन। स्किन पे क्या असर पड़ेगा arsenic poisoning का? There will be a hyper pigmentation. What is the meaning of hyper pigmentation? Hyper का मतलब होता है ज्यादा और पिगमेंटेशन का मतलब होता है स्किन के कलर का बनना। सो आपके जो स्किन में कलर बन रहे हैं मेलानिन वगैरह की वजह से, वो थोड़ा ज्यादा बनने लगेंगे and that converted into a dark shade. ये कहलाता है हाइपर मिलिनेशन। उसके बाद ये देखिए लीवर पे क्या असर पड़ेगा। बेसिकली लीवर हमारी बॉडी का दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है अगर मैं बात करूं ड्रग के पॉइजनिंग को कम करने के रेस्पेक्ट के हिसाब से। तो यहां पे पॉइजनिंग मटेरियल के आ जाने की वजह से फैटी लीवर होने के चांसेस बनते हैं। आपके लीवर में फैट जमा होने लगेगा, that is called fatty liver. Necrosis की प्रॉब्लम हो सकती है, that means called cell death. उस लीवर के पर्टिकुलर सेल में डेथ हो सकती है। अकल्जन ऑफ बाइल डक्ट, जो हमारे बाइल डक्ट होते हैं, जो बाइल बनता है आपके जीआईटी में जाता है, डाइजेशन मदद करता है, elimination of some type of drug के भी मदद करते हैं, इनके इस बाइल डक्ट में अकल्सन की प्रॉब्लम होने लगेगी। अगला है कार्सिनोजेनेसिस। ये कैंसर कॉज करने की एबिलिटी रखते हैं। कार्सिनोजन मतलब ऐसे एजेंट जो कैंसर कॉज करते हैं।
कार्सिनोजेनेसिस मतलब ability of that particular drug to cause a cancer in some strength. इसके लिए देखिए कौन कौन से कैंसर कॉज करेंगे। They have potency to cause skin cancer, bladder cancer, lung cancer. Along with this kind of cancer they have chances of kidney and liver cancer too. वो किडनी और लिवर में भी कैंसर कॉज करने की एबिलिटी पोटेंसी रखते हैं। कौन? हमारे arsenic poisoning. दूसरा देखिए ब्लड पे क्या असर पड़ेगा। So they will inhibit the formation of blood as well as they will also inhibit the formation of haemoglobin. That is why there will be a reduction in haemoglobin level in your blood. और आप ये जानते हैं कि the main function of haemoglobin is to carry the oxygen. It has a 4 binding site for the oxygen molecule and it is used to carry the oxygen from one part to the another part. That is why it is very important constituent of our blood. इसी की वजह से हमको ताकत फील होती है, आप काम करने की एबिलिटी रख पाते हैं। हीमोग्लोबिन का लेवल जैसे ही कम होना शुरू हो जाएगा वैसे ही आपको वीकनेस शुरू हो जाएगी। तो ये रहे ऑर्गन के सिम्टम। अब मैं आपको इन्हीं के सिम्टम को एक्यूट और क्रॉनिक, अभी मैंने आपको पार्ट वाइज दिखाया है, अब आपको दिखा रहा हूं मैं एक्यूट और क्रॉनिक के अकॉर्डिंगली इनके सिम्टम कौन से हैं। फिर वापस आ जाएंगे इसी व्हाइट बोर्ड सेक्शन में।
अगर हम arsenic poisoning के सिम्टम को एक्यूट और क्रोनिक के हिसाब से क्लासीफाई करना चाहें तो बहुत आसानी से दो टेबल के हिसाब से क्लासीफाई कर सकते हैं, और जिनके सिम्टम मैक्सिमम वैसे ही हैं जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बाइफर्केट ऑर्गन के हिसाब से करके दिखाया था। सबसे पहले हम बात करते हैं एक्यूट arsenic poisoning की। तो सिम्टम बहुत सिंपल सिंपल है, that is gastro intestinal discomfort. आपके पेट में इंटेस्टाइन वाले हिस्से में डिस्कम्फर्ट कॉज होगा। जब आप ये ड्रग लेंगे उसके एक घंटे के अंदर ही, या यूं कहूं कि जब आप ये पॉइजन आ जाएगी आपकी बॉडी में उसके एक घंटे के अंदर ही आपको जीआईटी के डिस्कम्फर्ट देखना शुरू हो जाएंगे। The first symptom in arsenic poisoning are sensation of lips burning. आपको सबसे पहले आपके होठों में जलन का एहसास होगा। कंस्ट्रिक्शन ऑफ थ्रोट, ऐसा लगेगा कि आपका जो थ्रोट है, गला है, वो थोड़ा सा सकरा हो रहा है, कॉन्स्ट्रिक्ट हो रहा है। डिफिकल्टी इन स्वेलिंग, कोई भी चीज़ जब आप खाएंगे उसको स्वेल करना, उसको निगलने में आपको तकलीफ होगी। Followed by severe gastric pain, काफ़ी ज़्यादा पेन होगा आपके पेट में। कंटिन्यूअस एंड फोर्सफुल वोमिटिंग, आपको बहुत ज़्यादा लंबे समय तक, देर तक फोर्स के साथ वोमिटिंग होगी और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में डायरिया होगा, यानी कि लूज मोशन होगा। दूसरा जो हम अगर बात करें एक्यूट सिम्टम का arsenic poisoning के केस में, तो ये कहता है यूजुअली ऑब्जर्व विद प्रोटीनयूरिया, आपके यूरिन में प्रोटीन का एलिमिनेशन होगा। हीमेटोयूरिया, थोड़ा सा आपके ब्लड जा सकते हैं, और अल्टीमेटली फाइनली ये आगे जाकर कंटिन्यू रहा तो एन्यूरिया यानी कि नो पासेज ऑफ यूरिन इसमें जाके कन्वर्ट हो सकता है। इसके बाद अगर हम बात करें सिम्टम ऑफ शॉक का, तो वो भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पे जो ब्लड है, जो फ्लूइड है वो कम हो रहा है, दोनों के कारण से आपको शॉक की प्रॉब्लम हो सकती है, जैसा हमने आपको पिछले सेमेस्टर में डिस्कस भी किया था। इसके बाद है hypoxic convulsion, lack of oxygen की वजह से कन्वर्जन आ सकते हैं, उस व्यक्ति कोमा में जा सकता है और फाइनली उसकी डेथ भी हो सकती है। अगर हम बात करें क्रोनिक आर्सेनिक पॉइजन की, तो मसल वीकनेस एंड पेन, ये बहुत साधारण से सिम्टम नजर आते हैं। स्किन का पिगमेंटेशन होगा, हाइपरकेराटोसिस होगी और फाइनली वो स्वेलिंग यानी कि एडिमा में कन्वर्ट हो सकता है।
गार्लिक के जैसा स्मेल आएगा आपके सांसों से और आपके पसीने से। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये याद रखिएगा क्योंकि ये काफ़ी अलग टाइप का सिम्टम है। तो ये आपके गार्लिक के स्मेल आ गए, साथ साथ थ्रोट में भी आपको थोड़ा सा खराश, ईचिंग जैसा होगा, एक्सेसिव सलाइवेशन होगा, आपके सलाइवा का सिक्रेशन ज़्यादा होगा, जनरलाइज ईचिंग होगी और लैक्रिमेशन जो आपके आंखों से आंसू बहने का चांसेस है वो थोड़ा ज़्यादा बहने लगेगा। डर्मेटाइटिस होगी, यानी कि इन्फ्लामेशन ऑफ डर्मल पार्ट होगा, विटिलिगो हो सकते हैं, सफ़ेद दाग जिसको हम लोग बोलते हैं, एलोपेसिया बाल्डनेस जिसको हम लोग बोलते हैं वो हो सकता है। अगला है वीकनेस, कमजोरी लगेगी, एनोरेक्सिया भूख कम लगेगी, ओकेशनल नोजिया एंड वोमिटिंग हो सकता है और डायरिया भी हो सकता है। किसी किसी केस में ये डायरिया के उल्टा कॉन्स्टिपेशन भी कॉज कर सकता है। और आखिरी में अगर हम बात करें रीनल के केस में तो रीनल डिसफंक्शन भी हो सकता है, रीनल फेलियर भी हो सकता है। Now let's back to the white board section, जिसमें हम बात करेंगे स्पेसिफिक एंटीडोट के बारे में।
आइए अब हम बात कर लेते हैं इनके मैनेजमेंट और ट्रीटमेंट की प्रोसीजर के बारे में। मैनेजमेंट और ट्रीटमेंट में बेसिक अंतर यह होता है कि मैनेजमेंट में हमको उसके सुटेबल कंडीशंस को जो उस पर्टिकुलर पर्सन के लिए या यूं कहूं कि पेशेंट के लिए सही है, उनके ऑक्सीजन की सप्लाई, उनके बॉडी का प्रेशर, ब्लड का प्रेशर, इन सबको हम मेंटेन करके रखें, ये मैनेजमेंट कहलाता है। कब तक? जब तक कि उस पेशेंट को हम डॉक्टर के पास नहीं ले जाते, हॉस्पिटलाइज नहीं कर लेते, या हॉस्पिटल से कोई डॉक्टर आकर के उनकी कंडीशन को देख करके आइडेंटिफिकेशन करने के बाद प्रॉपर डायग्नोसिस नहीं कर देते, डायग्नोसिस के बाद प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं कर देते, तब तक उसको मैनेज करना पड़ता है। और एक बार अगर ये कंफर्म हो गया कि उस पर्टिकुलर व्यक्ति ने लेड की पॉइजनिंग ली है, आर्सेनिक की पॉइजनिंग ली है, मरकरी की, बार्बिचुरेट की या किसी तरह के ऑर्गेनोफॉस्फेट की पॉइजनिंग, जब ये कंफर्म हो गया कि हाँ इसी तरीके का पॉइजन है, यही पॉइजन है, तो उसके लिए सुटेबल एंटीडोट को हम प्रीफर करते हैं। ये कहलाता है ट्रीटमेंट। मेंटेनेंस में, मैनेजमेंट में बेसिकली हमको क्या करना पड़ता है, उनको स्टेबलाइज करना पड़ता है, उनको ऑक्सीजन की थेरेपी सप्लाई करनी होती है, उनके गेस्चर पोस्चर को एक प्रॉपर वे में मेंटेन करना पड़ता है, और सबसे जरूरी चीज जिसके कांटेक्ट में आने की वजह से उनको पॉइजनस इफेक्ट देखना स्टार्ट हुआ है, उनको उस ऑब्जेक्ट से दूर रखा जाए, दोनों को सेपरेट आउट कर दिया जाए ताकि फर्दर एक्सपोजर और फर्दर एक्सपोजर के साथ साथ फर्दर एब्जॉर्प्शन ना हो सके। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और दूसरा जो केस कहता है monitoring of vascular volume is very much important. इस केस में आपने देखा कि उसका वैसोडायलेशन होता है, वॉल्यूम ऑफ ब्लड वो भी कम हो जाता है, वॉल्यूम ऑफ फ्लूइड वो भी कम हो जाते हैं, और इनके कम होने की वजह से आगे जाकर के हमको शॉक की प्रॉब्लम हो सकती है, हाइपोवोलेमिक शॉक हो सकता है। तो उसको प्रिवेंट करने के लिए इस तरह से हमको बीच बीच में इंटरवल में उनके इंट्रावेस्कुलर प्रेशर को, वॉल्यूम को चेक करते रहना पड़ेगा। शॉक के बारे में हमने पिछले सेमेस्टर में डिस्कस किया है, जब वॉल्यूम कम हो जाए तो हार्ट पे जो अफेक्ट पड़ता है उसकी वजह से शॉक जनरेट होता है, and that has to be treatment by replacement of different types of fluid. वो क्या है यहां भी देख लीजिए, fluid replacement, different types of fluid जो कि बॉडी के लिए सही है उनको, साथ साथ ऐसे एजेंट जो कि प्रेशर बिल्डअप करते हैं, लाइक प्रेशर एजेंट, एग्जांपल की बात करेंगे तो इसका एग्जांपल है डायजेपाम। इनको इनिशिएट करते हैं देना, एडमिनिस्टर करना, ताकि हम क्या कर सकें, ताकि हम कंट्रोल कर सकें आपके हाइपोटेंशन को। आपके इस केस में, खास करके इस पॉइजनिंग के केस में आपके वेसल्स डायलेट हो जाते हैं। डायलेट होने की वजह से हाइपोटेंशन होता है, ब्लड प्रेशर कम होता है। तो हम इस तरह के प्रेशर एजेंट को देकर के प्रेशर को मेंटेन कर सकते हैं एक डिजायरेबल पॉइंट तक, एक डिजायरेबल जो प्रेशर होता है ब्लड का उस तक हम इसको मेंटेन कर सकते हैं। Coming to the next point, that is specific antidote. Now what is specific antidote? जो आपके पॉइजन का नेचर है उस पॉइजन के पॉइजनस नेचर को नलीफाई या न्यूट्रल करने के लिए एक सूटेबल एजेंट देंगे जो कि उसको किलेटिंग का काम करेगा, एक क्रैब, एक केकड़े के जैसे उसको जकड़ लेगा ताकि वो फर्दर और जाकर के बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट ना हो। उनके नेचर ऑफ सॉल्युबिलिटी को कन्वर्ट कर देंगे वाटर सॉल्युबल में, सो that इनको यूरिन के थ्रू या किसी पर्टिकुलर केस में आपके बाइल के थ्रू, फीकल मटेरियल के थ्रू बॉडी से बाहर एलिमिनेट कर दे। ऑब्जेक्टिव क्लियर है कि आपकी बॉडी से उस कंटेंट को एज सुन एज पॉसिबल और एज मच एज पॉसिबल उनको बॉडी से बाहर निकाला जा सके। सो हम क्या करते हैं, dimercaprole. What is the second name of dimercaprole? आपको बताया था BAL, ये आप याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो इसको हम देते हैं 3 mg पर kg intramuscular route से in every 4 hour, which is used to chelate the poison. जो पॉइजन लिया हुआ है इसको किलेटिंग करने का काम करता है, इसको कॉम्प्लेक्स बना करके न्यूट्रल करने का काम करता है। कब तक? जब तक ये जो एब्डोमिनल पेन है उस पॉइजन के सिम्टम्स के अकॉर्डिंगली वो सबसाइड, वो धीरे धीरे कम, वो धीरे धीरे हटना स्टार्ट नहीं कर देता, या यूं कहूं कि धीरे से वो ठीक होना स्टार्ट नहीं हो जाता, तब तक इसको हमको यूज करते रहना है। अगला है ओरल पेनिसिलामाइन। मैंने ये डोज भी बताया था, इनका रूट भी बताया था, तो penicillamine is always given by oral route, और ये जो बाकी था वो आपको मैंने IM के थ्रू बताया था। So penicillamine that is orally is given for 4 days, 4 दिन तक पेनिसिलामाइन को देना है। मैं डोज को स्किप करता हूं सेल्फ मेडिकेशन को अवॉइड करने के लिए। उसके बाद देखिए क्रोनिक टॉक्सिसिटी ऑफ आर्सेनिक। अगर किसी को क्रोनिक टॉक्सिसिटी हो गई है इस आर्सेनिक की वजह से, then it is usually treated with penicillamine alone, single penicillamine देकर के इसको हम ठीक करने की कोशिश करते हैं। अगला पॉइंट कहता है that is important, determination of arsenic level in urine. उस पर्टिकुलर पर्सन के यूरिन से जो आउटपुट हो रहा है, उस आउटपुट होने वाले वॉल्यूम ऑफ यूरिन में से कितना लेवल, कितना कंसंट्रेशन, कितना परसेंट आपके आर्सेनिक का है, वो डिटरमाइन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि यही दिखाता है आगे जाकर के कि हम आपके ट्रीटमेंट के ड्यूरेशन को कब तक कंटिन्यू करें, कब तक चलने दें। क्योंकि अगर बहुत ज्यादा मात्रा में आर्सेनिक या कोई पॉइजन निकल रहा है that means not yet completed, और अगर धीरे धीरे वो एकदम कम होते जा रहा है तो इसका मतलब है कि आपकी थेरेपी काम कर रही है और कुछ समय बाद आप इसको बंद कर सकते हैं। ये इंडिकेशन है कि available of concentration of poison here arsenic poison in urine determination के लिए। सो अगला पॉइंट, डायलिसिस में be restored in severe arsenic induced nephrotoxicity.
ऐसे व्यक्ति जिनको नेफ्रोटॉक्सिसिटी हो गई है या जिनको ऑलरेडी नेफ्रोटॉक्सिसिटी थी और उनके केस में ये arsenic poisoning है, तो दोनों में से कोई भी कंडीशन या दोनों कंडीशन आ जाए तो उसको मैनेज करने के लिए हमको यूज करना पड़ेगा डायलिसिस। डायलिसिस क्या है? It is artificial way of blood purification. जैसे हमारे ब्लड में जो भी इंप्योरिटी है, अल्टीमेटली सब तो ब्लड में ही जा रही है, तो उस ब्लड की इंप्योरिटी को आपकी किडनी तक पहुंचाया जाता है। किडनी उनको different different step, filtration, reabsorption, secretion, इनके थ्रू बॉडी से बाहर भेज देती है, आपकी कलेक्टिंग डक्ट के थ्रू यूरिन के फॉर्म में बाहर भेज देती है। तो ब्लड की इंप्योरिटी को फिल्टर करने का नेचुरल काम किसने किया? आपके मेरे सबके किडनी ने। अगर किडनी काम नहीं कर रही है तो हमको सेम टू सेम मिमिक करवाना है आर्टिफिशियल तरीके से, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन की मदद करते हुए, डिफरेंट टाइप्स ऑफ फ्लूइड को यूज करते हुए कि आपके ब्लड को उसमें से गुजारा जाए, उसमें से प्योर किया जाए, then वापस से आपकी बॉडी में री एडमिनिस्टर किया जाए। यही कहलाता है हमारा डायलिसिस। सो फ्रेंड, ये था फाइनल एंड आखिरी part of our arsenic poisoning. इसके साथ toxicology कंप्लीट होती है। नेक्स्ट पार्ट में हम बात करेंगे क्रोनोफार्माकोलॉजी के लिए। आज के टॉपिक का जो रेफरेंस था उसे 3 बुक से लिया गया है, मेनली पीसी डांडिया, पी जगदीश प्रसाद और आपका पद्मजा उदय कुमार। अगर आप इन तीनों व्हाइट बोर्ड सेक्शन का स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो थोड़ी देर बाद मैं हट जाऊंगा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और हमारा जो नया चैनल है, क्योंकि अब ये टॉपिक खत्म होने वाले हैं Pharmacy डिक्शनरी, उस पर आपके लिए काफी सारे नए नए सरप्राइज आने वाले हैं। सो आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। And the last, thank you very much for watching this video. Namaskar and do take care of yourself. Thank you.